हेलो व्हाट्सअप दोस्तों। दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि एक accountant की, अ, वहाँ पर क्या skills होनी चाहिए जिसकी वजह से उसको एक अच्छी जॉब मिल सके। अगर कोई accountant के जॉब के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसके लिए कौन से skills होना ज़रूरी है और साथ ही साथ एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या-क्या होने चाहिए, ये भी इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों बात करें skills की तो, अ, सबसे पहली बात ऑब्वियसली Accounting उसको आना चाहिए। तो Accounting का मतलब मेरा ये है कि, अ, जो भी कोई ट्रांजैक्शंस वगैरह होते हैं तो उसका पूरा का पूरा एक रिकॉर्ड रखना, उसका एक लेखा जोखा रखना, ये उसको आना चाहिए। साथ ही साथ एक नई चीज़ इसमें ऐड हो गई है, कॉरपोरेट फाइनेंस। तो कॉरपोरेट कंपनियों में किस तरीके से फाइनेंस को मैनेज किया जाता है, किस तरीके से जो है वो, अ, पैसों के सारे व्यवहार होते हैं, तो ये सारी चीज़ें उस आदमी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा उस आदमी को बिल्कुल ही सटीक और सही रिपोर्ट्स बनाना आना चाहिए। रिपोर्टिंग skills उसके बहुत अच्छे होने चाहिए, जिसके अंदर रिपोर्ट जो है वो बिल्कुल क्लियर हो, समझने के लिए आसान हो और सारी चीज़ें जो है वो क्लियर कट लिखी जाएं। इसके अलावा उसके पास अटेंशन टू डिटेल बहुत होना चाहिए। तो ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि Accounting का जो जॉब है वो एक बहुत ज़्यादा प्रिसीजन वाला जॉब है। इसके अंदर आपका एक आंकड़ा अगर इधर का उधर हो जाए तो भी बहुत बड़ी रकम जो है उसका एक हम कहें कि रिकॉर्ड नहीं रखा जाएगा, यह सारा रिकॉर्ड ही गलत हो सकता है। तो इसकी वजह से वो आदमी बहुत ज़्यादा अलर्ट होना चाहिए, उसका हर एक डिटेल के ऊपर उसकी पैनी नज़र ज़रूर होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों उसका जो एक वर्किंग पैटर्न है वो डेडलाइन ओरिएंटेड ज़रूर होना चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं है कि बस काम कर रहा है तो कर रहा है, उसका कोई डेडलाइन नहीं है, आराम से अपने हिसाब से काम कर रहा है। तो ऐसी चीज़ें accountant के जॉब में नहीं चलती है। उनको कुछ डेडलाइंस होती हैं, कुछ एक डेडलाइंस में एक डेट के अंदर जो है वो आपको रिपोर्ट्स सामने पेश करनी होती है। तो उसको दिमाग में रखते हुए, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो है वो आदमी काम करना चाहिए। साथ ही साथ दूसरी बात यह है कि उसका जनरल मैथमेटिक्स जो है वो अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि ये पूरा नंबर से रिलेटेड ही चीज़ है कि कितने पैसे आए, कितने पैसे गए, टोटल पैसे कितने थे, उसमें से कितने माइनस हुए हैं, कितने मल्टीप्लाई हुए हैं। तो ये जो बेसिक मैथमेटिक्स है वो उस आदमी की स्ट्रांग होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पूरा नंबर्स का ही वहाँ पर गेम होता है। इसके अलावा दोस्तों टाइम मैनेजमेंट भी इस जॉब में ज़रूरी कहा जाता है। वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक accountant के ऊपर जिम्मेदारियां बहुत सारी होती है।
तो दोस्तों उसके ऊपर कौन सी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, क्या-क्या काम होते हैं accountant के, ये अगर आपको देखना है तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना करके रखा है। आप ऊपर आई बटन में क्लिक करके उसको ज़रूर देख सकते हैं कि एक accountant की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या-क्या होती है। तो दोस्तों क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है तो इस आदमी को जो है वो टाइम मैनेजमेंट बहुत ही बेहतर तरीके से करना आना चाहिए। उसको अपने टाइम को अच्छे तरीके से जो है वो बांटना आना चाहिए कि इस वक्त में मैं ये काम कर रहा हूँ, उस वक्त में मैं वो काम कर रहा हूँ, जिसकी वजह से सारे काम जो है वो एक तयशुदा गति से जो है वो आगे बढ़ते रहें। इसके अलावा दोस्तों उस आदमी के पास जो है वो डाटा एंट्री मैनेजमेंट का भी एक स्किल होना चाहिए। तो डाटा एंट्री मैनेजमेंट मतलब क्या है कि आजकल के जो आ, सारे रिकॉर्ड रखे जाते हैं वो तो सारे कंप्यूटर पे होते हैं, तो इसकी वजह से आपको जो है वो डाटा एंट्री का स्किल आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि डाटा की एंट्री भैया कैसे की जाती है, उसके लिए कौन से सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए जाते हैं, उसको कैसे इस्तेमाल करना है, उसका पूरा नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों ये जो स्किल्स हैं वो एक आइडियल accountant के जॉब के लिए आने वाले कैंडिडेट के अंदर होने चाहिए, ऐसा कहा जाता है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के अनुसार। तो दोस्तों अब इसकी बात करते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या लगेंगी। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस जो है एक बेसिक, या तो आपके पास बैचलर्स या मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए यहाँ पर टैक्स अकाउंटिंग और फाइनेंस के अंदर। तो अगर आपको फाइनेंस के अंदर ही जाना है तो जाहिर सी बात है कि उससे ही रिलेटेड जो है वो आपको शिक्षा प्राप्त करनी होगी। तो उसके लिए आपको उससे रिलेटेड डिग्री या post graduation degree, masters degree होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कई कंपनियां ऐसी हैं जो कि फ्रेशर्स को लेती हैं, लेकिन ज़्यादातर करके ऐसे कामों के लिए जो है वो एक्सपीरियंस लोगों को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, क्योंकि उनको जो है वो अकाउंटेंसी का वहाँ पर एक्सपीरियंस होता है, वो जानते हैं कि ये काम कैसे चलता है और इसके अंदर कौन सी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है और उसको कैसे मैनेज किया जाए। तो ये चीज़ें वो लोग पहले से ही जानते हैं, जिसकी वजह से कंपनियां जो है वो कम से कम पाँच से दस साल के एक्सपीरियंस वाले लोगों को ज़्यादा प्रेफर करती है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है कि अकाउंटेंसी के लिए या accountant के जॉब के लिए वहाँ पर फ्रेशर्स को लिया नहीं जाता है, फ्रेशर्स को ज़रूर लिया जाता है, वहाँ पर कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, लेकिन उसकी कंपनियाँ अलग होती है और वहाँ पर क्लियरली मेंशन किया जाता है कि हमें एक्सपीरियंस लोग चाहिए या फ्रेशर लोग चाहिए। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आज हमने ये जाना कि accountant के जॉब के लिए कौन से कौन से स्किल्स होना ज़रूरी है और साथ ही साथ एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या-क्या होनी चाहिए। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, और दोस्तों आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो मैं ऐसा समझता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया है, तो हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसे ही वीडियो आप और देख पाएँ।